लेकिन आप देख सकते हो पूरे ग्राउंड रिपोर्ट में अपन पूरे प्रशासन की तगड़ी सुरक्षा है और हज़ारों की तादाद में यहाँ पे पुलिस प्रशासन अपनी ड्यूटी में मुस्तैदी के साथ ड्यूटी कर रहे हैं। और कई थानों के राज्यों के एसपी आए हुए हैं, एसपी, डीएसपी, आईजी रैंक के लोग, अधिकारी लोग पूरे मुस्तैदी के साथ में अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि अभी जो वीडियो वायरल हुआ था बिरनपुर में, जो घटना हुई थी, जो मारपीट, जहाँ पर ये यही माहौल है, ये इसी जगह से है जहाँ पे जो पूरे वीडियो वायरल हुआ था सभी जगह पर छत्तीसगढ़ में जो चर्चा का माहौल बना हुआ है बिरनपुर, आप देख सकते हैं। और पुलिस प्रशासन की इतनी तगड़ी सुरक्षा है कि किसी भी मोहल्ले में जाने के लिए हर मोहल्ले में बैरिकेड लगाए हुए हैं और हर मोहल्ले में पुलिस प्रशासन की टीम पूरे पॉइंट कंटिन्यू पॉइंट लगी हुई है। और हम लोग इसी मोहल्ले में हैं जहाँ से मारपीट, जो हमारे लड़के का जो वीडियो वायरल हुआ था, जिनको मारपीट के बाद इसी जगह में उनको बैठाए हुए थे। तो हम लोग बातचीत कर रहे हैं गांव में, तो अभी भी अभी तक माहौल थोड़ा दहशत में है। किसी भी से बात कर रहे हैं तो बातचीत करने के लिए कोई अभी सामने नहीं आया। जो हत्या हुई थी, जिसको मार के फेंक दिया गया, भुवनेश्वर साहू, उनकी हत्या यहीं पे हुई थी। ये खून का निशान आप देख सकते हैं। अभी भी ये माहौल ऐसा था कि यहाँ पे कोई आने के लिए अभी डर रहे हैं, लेकिन खून का छींटा जो है अभी भी यहाँ पे पड़ा हुआ है। यहीं पे उनका मतलब हत्या करके फेंक दिए थे। इलाका था जो जो मस्जिद बता रहे थे कि मस्जिद के पास में ही मार के उनको फेंक दिया गया है, तो यही वो मस्जिद है जहाँ पे। और बाकी अभी तो माहौल परेशान बना हुआ है और पूरे प्रशासन की तगड़ी सुरक्षा है, प्रशासन लगी हुई है और बहुत तगड़ी सुरक्षा है। मतलब हर एक मोहल्ले में अगर आप घुसते हैं तो वहाँ पे पूरे पुलिस की प्रशासन की टीम लगी हुई है और हर प्रशासन के साथ में एक अधिकारी भी साथ में बैठा है। सर, आपका आपसे परिचय दीजिए।
आ, मैं पीएस एल्मा कलेक्टर बेमेतरा।
जी जी।
अभी हम लोगों ने दोनों पक्षों की बैठक बुलाई हुई थी और उनको समझाइश दी गई है कि आप लोग दोनों पक्ष दैनिक जीवन जैसे जी रहे थे उस तरह की रूटीन में आ जाएं और किसी भी प्रकार की कुछ दिक्कत हो प्रशासन साथ में है।
जी जी। जी।
ये हमने समझाइश दी है और उनको कहा है कि किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत हो तो यहाँ पर हम आ, हमारे आदमी उपलब्ध हैं और दोनों पक्षों को आपस में मेल मुलाकात करने और रोज़ की तरह बाकी कामकाज करने के लिए अपील किया है।
जी जी। जी सर, अभी जैसे एक अभी एक सौ चौवालीस की धारा जो लगी हुई है गांव में, जो दहशत का माहौल है, तो ये एक सौ चौवालीस अब कब तक लगे रहेगी ऐसे कुछ?
हम्म। नहीं, दहशत का माहौल बिल्कुल नहीं है और दहशत के माहौल को हटाने के लिए ही हमने उनसे बात किया है कि आप रोज़मर्रा के कामकाज करने के लिए आएँ बाहर और कहीं पर किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, पुलिस प्रशासन आपके साथ है, इसलिए हमने समझाइश दी है।
जी जी। हाँ हाँ। जी जी। जी जी। तो जैसे चौवालीस जो लगी है वो हट गई कि ये कब हटाएंगे ऐसे कुछ?
नहीं, धारा एक सौ चवालीस लगी हुई है, अभी कब तक रही है ये अभी बताना उचित नहीं है, क्योंकि हम नियमित रूप से समीक्षा करेंगे कि यहाँ पर कानून व्यवस्था ठीक ठाक है कि नहीं है और आगे बढ़ाना है क्या अवस्था है या नहीं है, ये सारी चीज़ें समीक्षा करने के बाद उसको हटाएंगे या फिर बढ़ाएंगे।
अभी कब तक रहेगी? जी। जी जी जी। जी जी। जी। जी जी। सर, अभी जो घटना जो है, दो लोग की जो हत्या हुई है, लोग पर गांव में बहुत अफवाह फैलाई जा रही है, कभी पाँच लोग की हत्या हुई है, दस लोग की हत्या, गांव गांव में ये सब चल रही है, तो उसके लिए आप क्या कहना चाहते हैं सर?
नहीं, अब अब जो अभी हत्या हुई है कल की, वो केवल दो ही है।
जी जी।
जो पाँच छः की बात कर रहे हैं पूरी तरह से अफवाह है।
जी जी।
कुछ लोग कह रहे थे कि मिसिंग है, तो हमने पूरी डोर टू डोर हर पर्सन की प्रत्येक घरों में सर्वे करवाया है और उसमें से हम लोग पूरी जांच पड़ताल करने के बाद ये मैं आश्वस्त करना चाहता हूँ कि एक भी मिसिंग नहीं है और जो हत्या हुई है केवल दो ही पर्सन है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। जी जी।
जो चार या छः की बात कर रहे हैं वो पूरी तरह से अफवाह है।
जी। उसके बारे में कुछ जांच हुई सर? अभी जो दो, दो लोग की हत्या हुई है किस कारण से हुई है?
अभी जांच चल रही है, पुलिस अपना विवेचना कर रही है, उसके बाद कार्रवाई करेगी, लेकिन तत्काल कार्रवाई करेंगे, कोई उसमें किसी प्रकार की कोताही नहीं बरतेंगे।
जांच चल जी जी। जी, वो सूचित कर दिया गया है और सर का कहना है कि गांव में जो जो हिंदू समुदाय, जो मुस्लिम समुदाय जो आपस में जो दहशत में है, सर जी का खुले में कहना है कि अपने रोज़मर्रा के हिसाब से जैसे जो दिन की चर्या थी उसमें आप फिर से आ सकते हैं और ये जो दहशत का माहौल है इनको बिल्कुल मन से हटा दें। अपने जो पहला ही जो वातावरण था गांव में जैसे अपन रहते थे वैसा फिर से रहने का स्टार्ट करिए। भैया आपका नाम क्या है?
मेरा नाम संजय कुमार यादव है।
जी, तो भैया अभी जिस हिसाब से गांव का माहौल अभी पर छत्तीसगढ़ में बना हुआ है, बिरनपुर, जिस हिसाब से यहाँ पे हिंदू मुस्लिम के बीच में एक मैटर बना हुआ था, एक सौ चौवालीस की धारा लगी हुई है, इतने पुलिस प्रशासन लगे हुए हैं, अब कैसा लग रहा है भैया माहौल आप लोग?
अभी तो शांत है सर माहौल, पहले से बहुत शांत हो गया माहौल, लेकिन आदमी अफवाह बहुत ज़्यादा कर रहा है सर कि ऐसा हुआ, इसमें इतना लाश मिल गया, वैसा मिल गया करके, लेकिन अभी तक तो ठीक ठाक है सर माहौल।
जी। जी जी। जी जी। हाँ हाँ। जी जी।
हाँ सर।
और ऐसे आप लोग क्या चाहते हैं भैया, अपन मीडिया के माध्यम से क्या पॉजिटिव संदेश देना चाहते हैं कि इतना दिन रोजमर्रा है, बहुत नुकसान होता है सब चीज़ से।
नहीं सर, हम लोग यही चाहते हैं कि अब शांति का माहौल हो सर, शांत रहे और मस्त एक भाईचारा जिए और एक दूसरे से हम लोग हिल मिल के रहना चाहते हैं और ऐसा हम लोग को और कुछ नहीं चाहिए सर।
जी। जी जी। हाँ हाँ। जी जी जी।
हाँ।
तो अभी जैसे आप लोग देख रहे हो भैया बाहर वाहर भी निकलना है, ऐसा कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है अभी तक?
बाहर तो नहीं निकल पा रहा है सर, बच्चे का एग्ज़ाम दिलाने के लिए नहीं जा पा रहे हैं, कल कर्फ्यू लगा था सर इसलिए वह।
हाँ हाँ।
और क्या है इसमें क्या है, हम लोग को कहीं कहीं कुछ काम पड़ जाता है, कभी इलाज कराने, कभी डॉक्टरी यहाँ कहीं जाने के लिए, तो इसमें हम लोग अभी रोकथाम है सर, नहीं जा पा रहे हैं।
हाँ हाँ। अच्छा हाँ।
इसको हम लोग ये चाह रहे हैं सर कि हम लोग को मुक्त मतलब कि खुला रहें और शांति का माहौल चाहिए सर हम लोग को।
जी जी।
यही हम रिक्वेस्ट करते हैं सर कि ज़्यादा से ज़्यादा शांति होना चाहिए, हमारे गांव अच्छे रहना चाहिए पहले जैसे, और ये झगड़ा लड़ाई शांत हो जाना चाहिए सर।
जी जी। जी जी। जी। तो अभी जैसे आप लोग ये फ़ोन में बात करते होंगे फ्रेंड में लोग से, तो अभी दहशत का माहौल कैसा बना हुआ है अभी?
फ़ोन में बात करते हैं सर तो वही अफवाह वाली बात होता है सर सब कि ऐसा हुआ वैसा हुआ करके, तो हम लोग मोबाइल बंद कर कर रख दी है सर।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
हर आदमी अब एक दूसरा गांव वाले से पता करने का चांस करते हैं सर कि क्या है कैसा है, तो इसलिए हम लोग अपना मोबाइल बंद कर दिए है सर।
हाँ हाँ। जी जी। हम्म हम्म।
मैडम आपका नाम क्या है?
मधु यादव।
थोड़ा जोर से बोलना है।
मधु यादव।
तो अभी आप बता रहे थे मैडम कि अभी क्या एग्जाम चल रही है अभी आपकी?
हाँ कल एग्ज़ाम था लेकिन यही सब के कारण एग्ज़ाम में जा नहीं पाए कैंसल हो गया।
हाँ तो आप क्या चाहते हैं मैडम मीडिया के अभी एक पॉजिटिव संदेश में आप क्या देना चाहते हैं जैसे कि?
कुछ नहीं बस ये शांत हो जाए माहौल और हम लोग अच्छे से अपना एग्ज़ाम दिलाएँ।
है, इनका कल एग्ज़ाम था। मैम आर्ट सब्जेक्ट ली हुई है फर्स्ट ईयर में है अभी। और इनका साजा में पेपर देने के लिए जाना था लेकिन मैडम लोग का घर का माहौल ऐसा बना हुआ है कि एक सौ चौवालीस के कारण घर में ऐसा दहशत का माहौल है कि मैम लोग पेपर देने गए नहीं। ग्राउंड रिपोर्ट लेने के लिए आए हुए हैं तो हम लोग मुस्लिम समुदाय के घर भी आए हुए हैं क्योंकि इस एरिया में बहुत फोर्स लगी हुई है। और कलेक्टर साहब भी बोले हैं कि दोनों समुदाय को हम लोग मिलजुल के रहने के लिए बात करें हैं तो हम लोग ग्राउंड रिपोर्ट लेने के लिए आए हुए हैं यहाँ पे। और बाकी हम लोग बहन से बात करते हैं। तो बाजी आपका नाम क्या है पूरा?
नाजमा भी।
नाम अभी। तो कैसा है जिस हिसाब से माहौल बना हुआ है पूरे छत्तीसगढ़ का पूरे छत्तीसगढ़ में पूरा माहौल बना हुआ है बिरनपुर का कि यहाँ पे दो समुदाय के बीच में पूरा खूनी संघर्ष हुआ है। अब कलेक्टर साहब से बात हुआ है तो कलेक्टर साहब भी चाह रहे हैं कि हम लोग फिर से दिनचर्या जो जैसा था वैसे ही हम लोग सुचारू माध्यम से चालू करना चाहते हैं। तो उसके लिए आप क्या करना चाहते हैं?
नहीं त ओमन ह का का समझही त हमन का जानबो ओखर मन के पूरा गलती ना पूरा गलती हमरे ऊपर पलटत हे ओमन ह।
अच्छा।
सही बात ला मन बतावत नहीं अपन मार मारे हमर धारबे करत हे। हमन घर घर में हमन मार पीट करे नहीं गेन हमन ओखर घर में।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
ओमन खुद के आके हाथ बाहा धरे हे तब मार पीट करे हे भाई ऐसे कोनो नहीं गे हमन ना घिल्ला घिल्ला के मारे पीटे नहीं है कोनो हा।
अच्छा।
हाँ।
तो अभी जैसे कि अब तो जो भी है दिन तीन से चार दिन है दिनचर्या जो हो गया है अब आप लोग चाहते होंगे ना कि अच्छे से माहौल बने अच्छे से लोग
चाहत हन त ओमन नहीं चाहत ना सब ला मार पीट मारो मारो यहाँ पठाने रहना नहीं चाह मत रहा ऐसे की बोलना थे।
हम्म नहीं बातचीत हो गई है क्या है जिस हिसाब से अफवाहें फैली अफवाह में ध्यान नहीं देनी है क्योंकि पूरे पुलिस प्रशासन सबको लेके चल रहा है कोई हिंदू मुस्लिम लेके नहीं चल रहे हैं। प्रशासन अपनी तरफ से पूरी कार्रवाई कर रही है जो भी है जो पीड़ित पक्ष है उनके ऊपर बात चल रही है। अब यही है कि आप लोग भी और दूसरे समुदाय भी बातचीत चल रही है कि जैसी अपना दिनचर्या है लोग एक दूसरे से मिल के रहे जो अपना रोज भी काम धाम है अपना काम धाम करे।
काम धाम करे का कहीं धंधा पानी करे तो पठाने में कुछ मत ले कि शपथ लेवत हे का धंधा पानी कर सकत है?
हम्म हम्म।
कुछ धंधा पानी अब ते धंधा पानी धरा त कुछ नहीं कोनो नहीं लेते त का फ़ायदा?
नहीं नहीं वो दिन दिन अच्छा।
हाँ कुछ नहीं वो कहते शपथ लेवत हे।
हम्म हम्म हम्म।
देख ये बोल सब बोला थे शपथ लेवत पठाने मन में कुछ लेना त हमू मन का तेली में लेबो की ऐसे बात हो चलत हेवय।
हम्म। हम्म हम्म। तो वैसे ही आपस में समुदाय से मिल के सब एक दूसरे से मिल के जुलने जुलने का अपन प्लान।
त हमन मिल जबो त ओमन मिलही त बातचीत कर करत उरत तको नहीं है त हमी मन थुना बात गिरबो उहू मन ले का कर गिरना चाहिए ना।
हम्म हम्म। नहीं नहीं ठीक है बाकी अपन सभी तरफ से बात चल रही है कि सभी समाज मिलजुल के रह गए क्या है ना अंकल जी?
हाँ।
क्योंकि जिस हिसाब से माहौल बना हुआ है तो अब माहौल को आप चाहते हैं ना अच्छा रहे ऐसा माहौल?
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
है? क्या चाहते हैं आप?
अच्छा चाहत हन साहब।
है ना?
हाँ।
तो सब नहीं नहीं सब अच्छा होगा।
अच्छा।
मन में ऐसा बिल्कुल विचार न रखे।
है ना? तो भैया अभी तो जो भी बात हो गई है वो सब हो गई है। अभी जो भी दिनचर्या के लिए प्रशासन चाह रही है कि दोनों समाज आपस में मिलजुल कर रहें, क्योंकि इस हिसाब से पूरे गांव में जो समुदाय में दोनों में दहशत का माहौल बना हुआ है, तो उसके लिए आप क्या कहना, आपका नाम पर बताएं अभी आपका।
जी मेरा नाम सलमान है।
जी जी, पूरा नाम?
सलमान मोहम्मद।
जी जी।
जी और यहाँ हम लोग सब के सब घर में थे, है ना?
हाँ हाँ।
तो अचानक से बहुत से भीड़ आई, बहुत का तादाद आया।
जी जी।
तो हम लोग बाहर भी ताला लगा दिए थे।
हाँ हाँ।
बाहर भी ताला लगा था, मतलब अंदर भी ताला लगा था।
हाँ हाँ।
यहाँ भी ताला लगा हुआ था।
जी जी जी।
तो बहुत के तादाद आए।
हाँ हाँ।
तो हम लोग डर के मारे मतलब डर डर गए थे बहुत ज़्यादा।
हाँ हाँ।
तो हम लोग अंदर चले गए थे।
हाँ हाँ।
घर के अंदर ताला वाला लगा के।
जी। जी।
तो उन लोग आए बहुत के तादाद में।
हाँ हाँ।
अब हम लोग कैसे करते, डर के डर के वजह से हम लोग अंदर चले गए थे।
कोई निकले नहीं, हाँ।
तो कोई नहीं निकले।
हाँ।
तो इन लोग पूरा माचिस वाचिस मार दिए गाड़ी में।
हाँ हाँ।
आग वाग लगा दिए।
जी जी।
ईंट से पत्थर से पूरा जो हिंदू के उन लोग थे, उन लोग पूरा ईंट से पत्थर से, ये देखो ईंट लोग पड़े हुए हैं।
हाँ, हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
पूरा खिड़की मारे हैं, और देखो कांच का पूरा खिड़की भी तोड़े हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये वाला भी खिड़की टूटा हुआ है।
जी जी।
पूरा उधर जो मैं का, काम करता हूँ, पूरा पूरा रोजगार करता हूँ इसी में, उसको जला दिए हैं पूरा।
जी जी। हम्म, हम्म।
पूरा बोर वोर भी तोड़ दिए थे पूरा। ये दीवार देखो ना, ये दीवार भी पूरा टूटा हुआ है।
हाँ, हाँ। हाँ हाँ।
है ना? और बाहर ये देखो, ये जो भी टीन वीन लगा है मेरे घर में, उन सबको तोड़ दिए हैं।
जी जी।
बाहर से यहाँ तक बाहर से ताला लगा था, उन लोग को भी तोड़ दिए हैं।
हम्म, हम्म।
हमारे घर का।
हम्म, हम्म।
और बहुत से तादाद में आए तो हम लोग डर गए थे, सब माँ बाप जो भी थे, सब अंदर घुसा दिए थे हम लोग।
जी। हाँ हाँ। जी जी।
डर के सेती ताला लगा दिए थे वहाँ।
हाँ हाँ।
इस ताला लगा दिए थे उसको भी तोड़ के आ गए।
हम्म, हम्म।
बहुत के तादाद में थे, इसलिए डर गए।